एक हजार एक सौ बानवे ईस्वी में गजनी में अफगानिस्तान prithviraj को मोहम्मद गोरी ने पकड़ लिया, जहां वह उसे तीन शेरों के खिलाफ लड़ने के लिए मजबूर करता है। एक अंधा prithviraj उन सभी को मारने में सक्षम होता है, लेकिन कमजोरी के कारण बेहोश हो जाता है। कहानी कुछ साल पहले कन्नौज में बदल जाती है, जहां राजकुमारी संयोगिता जयचंद की बेटी prithviraj chauhan से प्यार करती है, जो अजमेर पर शासन कर रहा है। अजमेर में prithviraj से मीर हुसैन से संपर्क किया जाता है, जो गोरी का भाई है। गोरी और हुसैन भाई थे, लेकिन उनके बीच दरार आ गई क्योंकि हुसैन गोरी के राज्य में एक नर्तकी चित्रलेखा के साथ भागे, क्योंकि दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। prithviraj हुसैन को आश्वस्त करता है कि वे उसकी मदद करेगा और उसे अपने राज्य में ले जाएगा। ये कृत्य गोरी को गुस्सा दिलाता है और वह अजमेर पर हमला करने का फैसला करता है अगर prithviraj ने हुसैन को वापस नहीं भेजा। गोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को भेजा अजमेर को। prithviraj ने गोरी की मांग को खारिज कर दिया। जैसा कि ऐबक उसे चेतावनी देता है, prithviraj युद्ध की मांग को स्वीकार करता है। इसका परिणाम तराइन की पहली लड़ाई में होता है, जहां prithviraj काका कान्हा, चांद बरदाई और उसके आदमियों के साथ गोरी की सेना को हराने में सक्षम होते हैं, लेकिन लड़ाई में मीर हुसैन मारा जाता है। इस बीच गोरी को prithviraj पकड़ लेता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद उसे छोड़ दिया जाता है। prithviraj chauhan को दिल्ली का शासक चुना गया। इससे जयचंद नाराज हो गए। उन्होंने चेतावनी दी कि इस कृत्य के परिणाम अच्छे नहीं होंगे। जयचंद ने अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए संयोगिता और राजसूय यज्ञ के लिए स्वयंवर आयोजित करने का फैसला किया। वह prithviraj को निमंत्रण भी भेजता है, दिल्ली पर 50% नियंत्रण मांगता है, जिसे prithviraj अस्वीकार करता है। जयचंद ने अपने साम्राज्य के द्वार पर prithviraj की एक मूर्ति बनाने का फैसला किया, क्योंकि उन्होंने निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया था और अनुष्ठान के अनुसार अगर कोई निमंत्रण को अस्वीकार करता है तो एक मूर्ति उस व्यक्ति की स्थिति को भर सकती है। स्वयंवर शुरू होते ही संयोगिता ने वरमाला लगाने का फैसला किया prithviraj की मूर्ति पर। इससे जयचंद नाराज हो गए। वह अपनी बेटी को दंडित करने का फैसला करता है, लेकिन जल्द ही।
prithviraj अपनी सेना के साथ आता है और संयोगिता को ले जाता है क्योंकि उसने prithviraj को अपने पति के रूप में चुना था। क्रोधित जयचंद ने prithviraj पर हमला करने का फैसला किया, लेकिन उसके सलाहकारों ने उसे रोक दिया। जल्द ही prithviraj और संयोगिता का विवाह रीति रिवाजों के अनुसार होता है। कुछ दिनों के बाद जयचंद prithviraj के अधीन अन्य किलों पर हमला करने के लिए अपनी सेना भेजता है। जल्द ही उनकी सेना ने गौड़पुर किले पर कब्जा कर लिया, जबकि prithviraj, संयोगिता, चंद बरदाई और अन्य बाहर हैं। काका कान्हा prithviraj की सेना के साथ गौड़पुर किले पर फिर से कब्जा करने का फैसला करते हैं। वे किले पर फिर से कब्जा करने में सफल हो जाते हैं, लेकिन काका कान्हा और चौहान के कई अन्य लोग युद्ध में मारे जाते हैं। prithviraj ने जयचंद पर हमला करने का फैसला किया, लेकिन जल्द ही काका कान्हा के रूप में निर्णय को उलट दिया। prithviraj की अंतिम इच्छा जयचंद को क्षमा करने की थी। बाद में prithviraj संयोगिता को अपने दरबार में समान स्थान देने का फैसला करता है। इस निर्णय का अन्य दरबार सदस्यों द्वारा विरोध किया जाता है, लेकिन जल्द ही prithviraj समाज में महिलाओं के महत्व के बारे में बताकर उनकी स्वीकृति प्राप्त करने में सफल हो जाते हैं। जयचंद एक व्यापारी के माध्यम से मोहम्मद गोरी से संपर्क करने का फैसला करता है और उसे prithviraj को पकड़ने के लिए कहता है। बदले में वह गोरी जो कुछ भी चाहता है उसे सौंप देगा। गोरी ऐबक को दिल्ली भेजता है। ऐबक prithviraj को गोरी के शासन में काम करने के लिए कहता है या उसे दूसरे युद्ध की तैयारी करनी चाहिए। prithviraj ने गोरी के साथ युद्ध का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। इसका परिणाम तराइन की दूसरी लड़ाई में होता है। जैसे जैसे लड़ाई जारी रहती है, गोरी की सेना कम होती जाती है। गोरी तब रात में prithviraj पर हमला करने का फैसला करता है जब उसकी सेना सो रही होती है। गोरी की सेना prithviraj की सेना को हराने में सफल होती है और prithviraj को पकड़कर वापस गजनी ले जाती है। जैसे ही गोरी की सेना दिल्ली के पास आ रही है, संयोगिता और अन्य राजपूत महिलाएं जौहर करती हैं सामूहिक आत्मदाह करके आत्महत्या। गोरी ने जयचंद को prithviraj देने से इनकार कर दिया। इस प्रकार उसे अजमेर और उसकी बेटी के नुकसान के लिए दर्द और विस्मय में छोड़ दिया। दिल्ली पर अब गोरी के आदमियों का शासन है।
जैसे ही prithviraj को गोरी ने पकड़ लिया, गोरी अपने आदमियों से prithviraj की आंखें हटाने के लिए कहता है, जिससे वह अंधा हो जाता है। prithviraj को शरों से लड़ने के लिए मजबूर किया जाता है, लेकिन जल्द ही उन्हें हरा देता है। फिर वह गोरी से पूछता है कि अगर कोई उस पर हमला करना चाहता है तो उसे पहले हमला करने के लिए उसका नाम लेना चाहिए और चांद बरदाई को उसके शब्दों और कविताओं के माध्यम से उसकी मदद करने की अनुमति दी जानी चाहिए। जल्द ही prithviraj बेहोश हो गया। अगले दिन अंधे prithviraj को अपनी सेना के साथ साथ अपनी जान बचाने के लिए सात मौके दिए जाते हैं। गोरी के आदमियों ने निष्कर्ष निकाला कि prithviraj को एक धनुष के साथ सात बाण दिए जाएंगे और अगर वह समूह सात में से एक आदमी को मारने में सक्षम है तो उसे छोड़ दिया जाएगा। prithviraj ने प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया और गोरी से कहा कि उसे केवल एक मौका दिया जाना चाहिए, एक तीर से और गोरी को दो से मारने के लिए आमने सामने आ जाए। गोरी शर्त को स्वीकार कर लेता है और युद्ध के मैदान में prithviraj का सामना करता है। जैसे ही गोरी prithviraj के पास आ रहा है, चांद बरदाई prithviraj को एक कविता सुनाता है। कविता से प्रेरित होकर prithviraj ने मोहम्मद गोरी के गले में एक बाण मार दिया, जिससे वह तुरंत मर गया। चांद बरदाई उसे गले लगाने के लिए prithviraj के पास कूदता है, लेकिन दोनों गोरी के आदमियों द्वारा चलाए गए तीरों से मारे जाते हैं। prithviraj के आदमियों को शर्त के मुताबिक जेल से रिहा कर दिया जाता है। prithviraj के लोग अंतिम संस्कार करने के लिए चौहान और बरदाई के शवों को ले जाते हैं। prithviraj के आदमियों को शर्त के मुताबिक जेल से रिहा कर दिया जाता है। prithviraj के लोग चौहान और बरदाई के शवों को अंतिम संस्कार के लिए ले जाते हैं। prithviraj के आदमियों को शर्त के मुताबिक जेल से रिहा कर दिया जाता है। prithviraj के लोग चौहान और बरदाई के शवों को अंतिम संस्कार के लिए ले जाते हैं। फिल्म एक नोट के साथ समाप्त होती है जिसमें बताया गया है कि prithviraj chauhan हिंदुस्तान पर इस्लामी विजय से पहले दिल्ली के अंतिम हिंदू शासक थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में जैसे ही भारत स्वतंत्र हुआ, prithviraj chauhan की मृत्यु को स्वतंत्रता के माध्यम से उचित ठहराया गया। Please like, comment, share and subscribe to my channel and thanks for watching the video. Please press the bell icon to get notification of my new.